ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो घर बैठे कमेंटेटर बनना चाहते हैं। ये वीडियो होने वाली है बहुत ख़ास, बहुत ही स्पेशल। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियोस बनाता रहता हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँ वो पांच स्टेप्स जो आपको घर बैठे कमेंटेटर बना देंगी। तो सबसे पहला स्टेप है, मैचों को सुनना शुरू करिए, commentary सुनना शुरू करिए, दूसरे commentators को सुनना शुरू करिए। ये होगा Step 1। और जब भी आप सुन रहे हैं, इसकी एक पेन और नोटबुक लेके बैठे। अ, मैंने एक चीज़ बनाई हुई है, ये कॉलम आप ज़रूर बनाएं। ये कॉलम है, आप देख लीजिए यहाँ पे। अ, यहाँ पे पहले तो match आपको लिखना है। अगर कोई match हो रहा है, जैसे इंडिया और इंग्लैंड का match हो रहा है, तो पहले वो लिख लीजिए। फिर commentator का नाम लिख लीजिए, जैसे मैंने वीरेंद्र सहवाग का नाम लिखा हुआ है क्योंकि वो हिंदी commentary करते हैं। और साथ में अगर, अ, आपको कोई कंटेंट उनका अच्छा लगा, कोई ऐसी बातचीत जो आपको बहुत अच्छी लगी, तो आप वो बातचीत जो है वो नोट कर सकते हैं। आपको ऐसा करना है, कम से कम 3 से 4 दिन तक मैचों को सुनना है, देखना है, commentator को सुनना है और ये वाले जो नोट्स हैं वो आपको बनाने हैं। पहला स्टेप ये हो गया। दूसरा स्टेप जो मैं आपको बोलूँगा, अब आपने कंटेंट बना लिया, आपने commentators को सुन भी लिया, अब आपको क्या करना है, आपको खुद प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस कैसे करेंगे? म-, जो आपका टेलीविज़न है या अगर आप लैपटॉप पे हैं या फिर मोबाइल फ़ोन पे देख रहे हैं, तो पहले उसको म्यूट कर दीजिए और ख़ुद भी जो है आप प्रैक्टिस करिए। आपको ये फील करना है कि आप कमेंटेटर बॉक्स में हैं और आप commentary कर रहे हैं। तो दूसरा स्टेप हो गया आपका प्रैक्टिस। अब तीसरा स्टेप हो गया है आपका, अ, प्रिपरेशन। let's say कि आपको बोला जा रहा है कि आपको नेक्स्ट match में commentary करनी है, तो अब आप क्या करेंगे? दूसरे दिन match है, नेक्स्ट डे match है और आपको commentary करनी है, तो आप क्या करते हैं? प्रिपरेशन करते हैं, तैयारी करते हैं। अब तैयारी कैसे करेंगे आप? अ, मैं फिर से आपको एग्जांपल दूंगा, इंग्लैंड, इंडिया और इंग्लैंड का match चल रहा है, नेक्स्ट match जो है वो कहाँ होगा उस पर आपको बातचीत करनी होगी, आपको जो है उसके बारे में पता करना होगा, आपको प्लेयर्स के, अ, स्टैट्स पता होने चाहिए कि इस, इस मैदान में इस टीम ने इसके खिलाफ कितने मैचेस जीते हैं या एक पर्टिकुलर प्लेयर की क्या परफॉर्मेंस रही है इस मैदान पर। साथ में मैदान की हिस्ट्री भी बहुत ज़रूरी है। तो ये होता है प्रिपरेशन। एक दिन पहले match के सारा प्रिपरेशन आपको रखना है और जैसे मैंने आपको बताया आपको नोट्स बनाने हैं और नोट्स आप किसी भी फॉर्म में बना सकते हैं। आ, आप इस तरह का रजिस्टर यूज़ कर सकते हैं, उसमें आप, आप सारे नोट्स बना सकते हैं। क्योंकि commentary करते हैं जब आप बैठते हैं तो ये सारी चीज़ें जो कंटेंट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है और वो सारा कंटेंट जो है जब आप बताते हैं ऑडियंस को तो ऑडियंस को लगता है कि भाई वो जो टाइम दे रहे हैं अपना वो वैल्यू आप उसमें ऐड कर रहे हैं। तो आपको प्रिपरेशन करनी बहुत ज़रूरी है। चौथा स्टेप मैं आपको बताऊंगा, अब अब आपको करना है Live Commentary. जी हाँ, आपने प्रैक्टिस कर ली, आपने प्रिपरेशन कर ली, अब करना है आपको Live Commentary. सेम वही प्रोसीजर होगा, टीवी म्यूट कर देना है आपको, अपना लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन जिस पे भी आप देख रहे हैं वो म्यूट कर देना है और ऐसा आपको बिहेव करना है कि आप Live Commentary कर रहे हैं। देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको कोई साथी commentator नहीं मिलता है, तो मान लीजिए आप टी ट्वेंटी की Live Commentary कर रहे हैं, तो आप एक से लेके दस तक ओवर तक कर सकते हैं, फिर पाँच ओवर का ब्रेक ले सकते हैं और फिर बीस, पंद्रह से लेके बीस ओवर तक commentary कर सकते हैं। ये आपको Live Commentary करनी है। अगर आपको कोई साथी commentator मिल जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि उसके साथ क्या होता है वो कॉम्प्लीमेंट करते हैं एक दूसरे को। जब हम मोहम्मद कैफ और वीरेंद्र सहवाग को देखते हैं commentary बॉक्स में, तो दोनों की अच्छी जुगलबंदी होती है। और, और भी ऐसे commentators हैं जिनकी जुगलबंदी बहुत अच्छी होती है। और जब आप भी अगर किसी के साथ commentary करेंगे तो वो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स और क्रिकेटिंग नॉलेज को बढ़ा देगा। और लेकिन अगर कभी बहुत मुश्किल होता है साथी commentator मिलना, लेकिन अगर आप अकेले commentary कर रहे हैं तो थोड़ा सा ब्रेक अपने आप को दे सकते हैं। और शुरुआत आप टी ट्वेंटी क्रिकेट से भी कर सकते हैं। तो जैसे मैंने बोला, एक से लेके दस ओवर तक commentary करनी है, फिर थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए, फिर पंद्रह से लेके बीस ओवर तक आपको commentary करनी है। बस ये आपकी Live Commentary हो गई। अब पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, आप इसकी रिकॉर्डिंग करिए। रिकॉर्डिंग आप कैसे कर सकते हैं? जैसे कि मैंने आपको बोला कि अपना टीवी है आपके पास, लैपटॉप है या फिर मोबाइल फ़ोन है। अब मोबाइल फ़ोन आमतौर पर हम लोग देखते हैं, उसी पे सारे मैसेज चलते हैं। अगर आपके पास टेलीविज़न है या एक्स्ट्रा लैपटॉप है तो आप क्या कर सकते हैं, सामने तो आपकी टेलीविज़न स्क्रीन है और लैपटॉप पे आप मैच देख रहे हैं और इधर की साइड जो है आप कैमरा रख सकते हैं, ताकि जो आप देख रहे हैं तो ये कैमरा आपकी, आपके विजुअल्स भी रिकॉर्ड करेगा और आपकी आवाज़ भी रिकॉर्ड करेगा और इसकी आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा हो गया गूगल मीट। गूगल मीट में भी क्या कर सकते हैं आप, क्योंकि आपका चेहरा नज़र आता है, आप स्क्रीन शेयर कर सकते हैं और स्क्रीन को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो ये जो आप लाइव रिपोर्ट, लाइव आप commentary करेंगे, इसको आप रिकॉर्ड कर लीजिए, ठीक है। और रिकॉर्डिंग करने के बाद क्या करना है, इसको आपको कहीं किसी से शेयर नहीं करना, अपने पास ही रखना है। जो मैंने आपको पांच स्टेप्स बताए थे, पहला स्टेप मैंने आपको बताया था लिसन, सुनना ज़रूरी है commentators को। दूसरा स्टेप था प्रैक्टिस, जो सुना उसकी प्रैक्टिस करो। तीसरा मैंने आपको बताया था कि भाई आपको जो है वो प्रिपरेशन करनी है Live Commentary से पहले। फिर चौथा मैंने आपको स्टेप बताया Live Commentary आपको करनी है। और पांचवा स्टेप जो था वो रिकॉर्डिंग का था। तो ये सारे स्टेप्स हैं। अगर आपके जहन में कोई भी सवाल उठ रहा है कि अगर किसी स्टेप पे आपको कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो शेयर कर दीजिए किसी और के साथ, हो सकता है ये वीडियो किसी की लाइफ चेंज कर दे। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए।